एक इंसान सिर्फ अपने हाथों के इशारे से दरवाजे को खोल सकता है, मशीन को कंट्रोल कर सकता है। कौन है वो और ऐसा कैसे कर लेता है? कौन है वह बंदा जिसके चेहरे में एक नहीं, दो नहीं, ग्यारह होल्स हैं? कहीं आप इन्फर्नल ओ आर सी को देखकर डर तो नहीं जाएंगे? और दोस्तों, आज का हमारा यह वीडियो विचित्र लोगों के बारे में आपको बताएगा, तो आइए शुरू करते हैं अपना यह आश्चर्यजनक वीडियो। नंबर एक, रियल मरमेड। और दोस्तों, आपने मरमेड की स्टोरी तो बहुत सुनी होगी, लेकिन आज हम आपको बताते हैं एक ऐसी रियल मरमेड के बारे में जो कि अपनी लाइफ को एक रियल मरमेड के जैसे ही बिताना चाहती है। आप जिसे देख रहे हैं यह कनाडा में रहने वाली एक गर्ल है और यह मरमेड से इतनी इंस्पायर्ड है कि यह सालों से अपना लुक्स इसी मरमेड के जैसे ही बनाकर न केवल रखे हुए हैं बल्कि अपनी रेगुलर लाइफ का काफ़ी सारा टाइम स्विमिंग के लिए भी देती हैं। शुरू में जब इनको यह शौक लगा तब तक तो सब ठीक था, लेकिन जब इस चीज़ को उन्होंने अपनी लाइफ में ही इंक्लूड कर लिया तो इनके पेरेंट्स टेंशन में आ गए। लेकिन इस रियल मरमेड को इन बातों से कोई लेना देना नहीं है, वह अपनी लाइफ को यूं ही गुजारना चाहती है। नंबर दो, दोस्तों हम मिलवाने वाले हैं एक्सट्रीम बॉडी आर्टिस्ट से। इंसान अपने आप को दुनिया में विचित्र से विचित्र दिखाने के लिए क्या कर सकता है। देखिए इस बंदे को, शायद उसने जो किया वह आपके होश उड़ा दे। उन्होंने अपने चेहरे पर होल्स करवा दिए। इनके मुंह में जो होल्स हैं उनमें आप इनकी जीभ को साफ देख सकते हैं। जब यह ब्रश करते हैं तो आप टूथपेस्ट और ब्रश को भी देख सकते हैं। इस बंदे ने अपने आप को अलग दिखाने के लिए अपने चेहरे पर ग्यारह होल्स कराए हैं। उनमें से कुछ तो डेढ़ इंच डायमीटर के भी हैं। अब इस बंदे का नाम भी Guinness book of world record में दर्ज होना ही था तो हो गया। लेकिन यार मेरे दिमाग में एक सवाल है, हो सके आप उसका उत्तर देना। आपको क्या लगता है, स्विमिंग करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? अपने जवाब हमें comment सेक्शन में जरूर दीजिएगा। नंबर तीन, इन्फर्नल ओ आर सी। दोस्तों अगर आप कमजोर दिल वाले हैं तो आप जो हम दिखाने जा रहे हैं उसे देखने की जरूरत बिल्कुल ना करें, क्योंकि इस बंदे ने अपनी बॉडी के इतने ट्रांसफॉर्मेशन करवाए हैं कि आप इसे देखकर समझ ही नहीं सकते हैं कि यह इंसान भी है। इसे देखकर आप कोई खतरनाक जानवर ही समझेंगे। इसके दांत देखिए कितने बड़े हैं और इस बंदे के टैटूज और बॉडी मॉडिफिकेशन के कॉम्बिनेशन से अपने आप को एक ऐसा रूप दिया है कि कोई भी कमजोर दिल वाला अगर इन्हें देख ले तो दुनिया छोड़कर ही चला जाएगा। इनका कहना है कि इनके इस रूप के पीछे इनकी फैमिली का इंस्पिरेशन है। आप देख सकते हैं कि इसकी एक बेटी भी है जो कि अपने डैड के इस डेंजरस लुक को काफी पसंद करती है। इनका नाम है रिकी सुजा, जो ब्राजील के रहने वाले हैं। नंबर चार, डॉल गर्ल। दोस्तों अब हम आपको जिस extra ordinary इंसान से मिलवाने वाले हैं वह लंदन की रहने वाली एक लेडी हैं। उसे डॉल्स में इतना इंटरेस्ट हुआ कि उसने अपने आप को ही डॉल के जैसा बनाना शुरू कर दिया और आज वह अपनी पूरी पर्सनालिटी को किसी डॉल की तरह ही कन्वर्ट कर चुकी हैं।
आज उन्हें देखकर, उनसे बात करके आपको यही महसूस होगा कि आपके सामने शायद कोई डॉल है। यह डॉल कोई ऐसी वैसी डॉल नहीं है दोस्तों। इनका ट्रांसफॉर्मेशन लुक देखकर अच्छे अच्छों की हालत खराब हो जाएगी, क्योंकि इसमें अपने लुक्स को ब्यूटीफुल नहीं, किसी हॉरर फिल्म की डॉल की तरह डेंजरस बनाकर रखा हुआ है। आप तो जानते ही होंगे कि डॉल्स की थीम पर आपको हॉलीवुड की कई सारी हॉरर फिल्म भी देखने को मिल जाएंगी, लेकिन यह तो आपके सामने जिंदा हॉरर डॉल बनकर खड़ी हुई है, तो फिर कमजोर दिल वालों का जिंदा बचना तो मुश्किल ही है दोस्तों। एक्चुअली यह लंदन में रहने वाली गर्ल जैस्मीन है और इनके फादर एक रॉक म्यूजिशियन है और इनकी मदर एक ड्रमर है और बेटी ने अपनी बॉडी को डेंजरस डॉल में ट्रांसफॉर्मेशन करवाकर एक नए झंडे गाड़ दिए हैं। जैस्मिन जापानी डॉल से इंस्पायर्ड है, इसलिए उन्होंने अपने आप को डिफरेंट तरह की डॉल्स में ट्रांसफॉर्म करना शुरू कर दिया। इनके हजारों फैंस भी हैं और यह एक सक्सेसफुल आर्टिस्ट बनना चाहती हैं। आइए अब हम आपको मिलवाते हैं एक ऐसे इंसान से जो अपने आप को साइबोर्ग कहता है। यह जो बंदा है आप देख सकते हैं, इसके सिर पर सींग भी बने हुए हैं। इनके सींगों का डिजाइन तो आप देख सकते हैं, इसे बनाने में इसने काफी मशक्कत की है। इसने अपने कान के निचले हिस्से में इतने बड़े होल्स करवाए हैं, उसमें वह लोहे के रिंग्स पहन सकता है। इतना ही नहीं, इसने अपनी जीभ को भी ट्रांसफॉर्म करवा कर दो हिस्सों में अलग अलग करवा लिया है। यह तो वह चीज है जो आप आसानी से देख पा रहे हैं, लेकिन अपने बॉडी के कुछ ना दिखने वाले पार्ट्स को भी इन्होंने ट्रांसफॉर्मेशन करवाए हैं। दुनिया में एक से बढ़कर एक नमूने हैं जो कि सबसे अलग दिखने के लिए शायद कीचड़ से भी बना शरबत पी लेंगे। इसकी कहानी लेकिन यहाँ खत्म नहीं होती। यह बंदा जो भी है, इसने अपने हाथों में और अपनी बॉडी में कई जगह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को भी लगवा रखा हुआ है। देखिए अपनी बॉडी के अंदर ऑपरेशन से फिट करवाए हुए डिवाइस से यह कैसे दरवाजा खोल लेता है। एक बात तो माननी पड़ेगी, विचित्र तरह दिखने वाले बंदे ने अपने बॉडी पर extra ordinary प्रयोग और काफी मेहनत की है। नंबर छह, ज़ॉम्बी पंक। दोस्तों अब हम जो नमूना आपको दिखाने जा रहे हैं, इसने तो अपने आप को world से डिफरेंट दिखाने के लिए अपनी बॉडी का ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन करवाया जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। इसके ट्रांसफॉर्मेशन लेवल को समझने के लिए अब यही सुन लीजिए कि इस बंदे ने tattoo बनवा कर अपनी आईज को ही ट्रांसफॉर्म करवा लिया। इसके अलावा आप इनकी जीभ तो देख ही पा रहे होंगे जो इन्होंने एक से दो बनवा ली है। अपने बालों को भी मॉडिफाई करवा लिया है जो कि देखने में सूखी खड़ी घास जैसे दिखते हैं, जिसका कलर आप देख ही पा रहे हैं। इनका लुक कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे आप इन्हें देखकर इम्प्रेस कम होंगे और डरेंगे ज्यादा। आपको लगेगा यह कोई डेंजरस इंसान है जो कभी किसी को नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन इस बंदे को इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता। यह तो अपने आप को ग्लोबल आर्टिस्ट समझता है और भीड़ वाली जगहों पर बैठकर ये पियानो बजाने लगते हैं, जिससे कि लोग इसे देखें और आश्चर्यचकित हो जाएं, और यही इस बंदे का काम है।
King of tattoos. दोस्तों, आपने एक से बढ़कर एक tattoo बनवाने वाले बंदे देखे होंगे, लेकिन अगर आप किंग ऑफ टैटूज मतलब tattoo के बादशाह, शहंशाह वगैरह वगैरह से ना मिले तो क्या मतलब। अब जो बंदा हम आपको दिखाने जा रहे हैं दोस्तों, इन्होंने अपनी बॉडी को tattoo से भर दिया है और उससे भी बड़ी और आश्चर्यजनक बात तो यह है कि यह जो tattoo बनाते हैं या इनकी बॉडी में जो tattoo हैं, इन्होंने अपने हाथों से ही बनाए हैं। हमारे वीडियो में आपने और भी आर्टिस्ट देखे होंगे, उनकी जीभ भी अलग तरह से इन्होंने अपनी एक से दो जीभ करवा ली है, लेकिन उन्होंने कहानी को यहीं ख़त्म नहीं होने दिया और आगे इन्होंने अपनी बॉडी में और भी मॉडिफिकेशन करवाए हैं। देखिए अपने हाथों के ऊपर इन्होंने कैसे डायनासोर के जैसे डिज़ाइन बनवा कर रखे हुए हैं। यार, इंसान अलग दिखने के लिए क्या क्या बन जाता है। नंबर आठ, एलियन गर्ल। अभी तक आपने जिन लोगों को भीड़ में देखा होगा वह लोग इस दुनिया से अपने आप को हट कर दिखाना चाहते थे और इसके लिए अपने बॉडी मॉडिफिकेशन, टैटूज वगैरह बनवाया करते थे। लेकिन अब हम जिसके बारे में आपको बताने जा रहे हैं, यह जो गर्ल है यह अपने आप को इस दुनिया से अलग ही दिखाना चाहती है। वह दूसरी दुनिया का दिखाना चाहती है, वह अपने आप को एलियन शो करना चाहती है। और देखिए उसने कैसे अपने आप को ट्रांसफॉर्म करवा के रखा हुआ है। दोस्तों, अब जिसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वह एलियन गर्ल है, लेकिन इनके इस ट्रांसफॉर्मेशन के अलावा भी एक इम्पॉर्टेंट वर्क करती हैं जिससे कि अच्छा खासा पैसा भी कमा लिया करती हैं। दोस्तों, यह एक आर्टिस्ट भी हैं और यह न्यू नेल डिजाइन्स बनाकर उससे मोटी रकम कमाती हैं। तो दोस्तों, हमने आपको विचित्र से विचित्र दिखने वाले इंसानों के बारे में बताया। इनमें से किस आर्टिस्ट ने आपको मैक्सिमम इंप्रेस किया, हमें comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।